कौमी एकता अर्थात अनेकता में एकता, यही हमारे देश की पहचान है। भारतीय जीवन विविधतापूर्ण है। हमारा देश कौमी एकता का जीवंत उदाहरण है। अनेक भाषाएँ बोलने वाले, अनेक धर्मावलंबी और 125 अरब की जनसंख्या इस देश में बसती है। ये देश दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। ऐसे विविधतापूर्ण देश के लिए कौमी एकता का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। सांप्रदायिक सद्भाव, राष्ट्रीय एकता, मिलीजुली संस्कृति और राष्ट्रीय भावना को मजबूत बनाने के लिए देश भर में 19 से 25 नवंबर तक कौमी एकता सप्ताह मनाया जा रहा है। पूरे सप्ताह के समारोह के दौरान विशिष्ट विषयों से संबंधित प्रत्येक दिन विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इस दौरान कुछ कार्यक्रम जैसे बैठकों, सेमिनारों, संगोष्ठियों, विशेष रूप से महान कार्यों, सांस्कृतिक गतिविधियों, इस समारोह की विषय वस्तु राष्ट्रीय एकता या कौमी एकता सप्ताह, धर्मनिरपेक्षता, अहिंसा, भाषाई सौहार्द, विरोधी सांप्रदायिकता, सांस्कृतिक एकता, कमजोर वर्गों के विकास और खुशहाली, अल्पसंख्यकों के महिला और संरक्षण के मुद्दों, इनको उजागर करने के लिए आयोजित किए जा रहे हैं। सप्ताह का शुभारंभ राष्ट्रीय एकता की शपथ के साथ हुआ। शासकीय कार्यालयों में राष्ट्रीय एकता अखंडता की शपथ दिलाई गई। पूरे सप्ताह का समारोह पुरानी परंपराओं, संस्कृति और सहिष्णुता की कीमत और भाईचारे की भारतीय समाज में एक बहुधार्मिक और बहुसांस्कृतिक धर्मों की पुष्टि करने के लिए सभी को एक नया अवसर प्रदान करता है। ये सांप्रदायिक सौहार्द बनाए रखने के लिए भी देश में निहित शक्ति और लचीलेपन को उजागर करने में सहायता करता है। समारोह के दौरान भारत की स्वतंत्रता और ईमानदारी को संरक्षण और मजबूत करने की प्रतिज्ञा ली जाती है। प्रतिज्ञा में ये दृढ़ निश्चय किया जाता है कि सभी प्रकार के मतभेदों के साथ ही भाषा, संस्कृति, धर्म, क्षेत्र और राजनैतिक आपत्तियों के विवादों को निपटाने के लिए अहिंसा, शांति और विश्वास को जारी रखा जाएगा। कौमी एकता सप्ताह हर साल देश की विविधता, लगभग छियासठ भाषाएँ, बाईस धर्मों, उनतीस राज्यों और अनेक जातियों में एकता को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। ये राष्ट्र के निर्माण में मूल्यों और महिलाओं की भूमिका पर प्रकाश डालने के लिए मनाया जाता है। ये विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से महिलाओं की सामाजिक स्थिति के स्तर को बढ़ाने पर अत्यधिक ध्यान केंद्रित करता है। आम जनता को देश में दोनों मुद्दों, लैंगिक समानता और अधिकारों के बारे में पता होना चाहिए और उनको समझना चाहिए। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने केंद्र एवं राज्य सरकारों से कहा है कि वे कौमी एकता सप्ताह आयोजित करें और मनाएँ ताकि सांप्रदायिक सद्भाव एवं राष्ट्रीय एकता के संदेश को देश और समाज के हर हिस्से तक पहुँचाया जा सके। गृह मंत्रालय ने एक प्रेस विज्ञप्ति में कहा कि ये अवसर एक मौका देता है कि एक बहुसांस्कृतिक और बहुधार्मिक समाज में सहिष्णुता, सह अस्तित्व एवं भाईचारे के मूल्यों की सदियों पुरानी परंपराओं को मजबूत किया जाए। विज्ञप्ति के मुताबिक कौमी एकता सप्ताह मनाने से हमारे देश की उस ताकत और संकल्प को भी उजागर करने में मदद मिलेगी कि वो देश के उदार एवं धर्मनिरपेक्ष ताने बाने के सामने मौजूद वास्तविक एवं संभावित खतरों से मुकाबले और व्यापक तौर पर सांप्रदायिक सद्भाव की भावना के पोषण में सक्षम है। मध्यप्रदेश में अल्पसंख्यक कल्याण दिवस पर आज पंद्रह सूत्री कार्यक्रम पर जोर देते हुए दंगा उन्मुख शहरों में भाईचारा आधारित जुलूस निकाले गए। भाषा सद्भावना दिवस 21 नवंबर को दूसरे राज्यों के कवि और साहित्यकारों की रचनाओं पर आधारित साहित्यिक और कवि सम्मेलन होंगे। कमजोर वर्ग दिवस 22 नवंबर को अनुसूचित जाति जनजाति और अन्य कमजोर वर्गों के कल्याण पर केंद्रित बैठक और रैली होगी। सांस्कृतिक एकता दिवस 23 नवंबर को भारत की एकता में अनेकता पर आधारित सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे। महिला दिवस 24 नवंबर को होने वाले कार्यक्रमों में नारी की भारतीय समाज में महत्ता और राष्ट्र निर्माण में उनके योगदान को रेखांकित किया जाएगा। संरक्षण दिवस 25 नवंबर को पर्यावरण संरक्षण पर केंद्रित बैठक और कार्यक्रम किए जाएंगे। कौमी एकता का मतलब ये नहीं कि किसी विषय पर मतभेद नहीं हो। मतभेद हो सकता है, पर मनभेद नहीं होना चाहिए। मतभेद होने के बावजूद जो देश के लिए हितप्रद हो, सुखद, शांतिमय और जनहित में लाभकारी हो, उसे धर्म संप्रदाय से ऊपर उठकर मान लिया जाए, ऐसी भावना राष्ट्रीय एकता को कुसुमित करती है।